नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। मनोज वाजपेयी का आज चौपनवा बर्थडे है। bihar के छोटे से गांव में मनोज जब पैदा हुए तभी एक ज्योतिष ने बता दिया था कि वो एक्टर बनेंगे। ये बात सच भी हुई। नौ साल की उम्र से ही वो एक्टर बनने के सपने देखने लगे। आउटसाइडर होने की वजह से जब उन्होंने अपना पहला शॉट दिया था तब डायरेक्टर ने उन्हें गेट आउट कहकर बाहर निकाल दिया था। एनएसडी में उन्होंने चार बार अप्लाई किया, लेकिन हर बार रिजेक्ट हो गए। रिजेक्शन से वो पूरी तरह से टूट गए। हालात इतने खराब हो गए थे कि उन्हें सुसाइड करने के ख्याल आने लगे थे। हालांकि वो इस बुरे दौर से परिवार और दोस्तों की मदद से निकल गए थे। आज मनोज वाजपेयी के बर्थडे पर जानते हैं उनके संघर्ष भरे सफर के किस्सों को। मनोज का जन्म तेईस अप्रैल उन्नीस सौ उनसत्तर को bihar के छोटे से गांव में हुआ था। परिवार वालों ने उनका नाम एक्टर मनोज कुमार के नाम पर रखा था। जन्म के बाद जब उनकी कुंडली ज्योतिष को दिखाई गई तो उन्होंने देखते ही बता दिया था कि वो आगे चलकर एक एक्टर या नेता बनेंगे। जिस भी फील्ड में जाएंगे उसमें सफलता ही हाथ लगेगी। उनके पिता किसान थे और मां गृहिणी। छुट्टियों के दिनों में मनोज भी पिता के साथ खेती करते थे। बचपन से ही वो एक्टर बनना चाहते थे। उधर पिता की कमाई भी ज्यादा नहीं थी, इस वजह से वो अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा नहीं दे पा रहे थे। हालांकि जैसे तैसे उन्होंने मनोज को पढ़ाया। मनोज ने ग्रेजुएशन की पढ़ाई के लिए सत्रह साल की उम्र में दिल्ली चले गए। वहां उन्हें एनएसडी के बारे में पता चला। उन्होंने उसके लिए वहां तीन बार अप्लाई किया और हर बार रिजेक्ट हुए। इस रिजेक्शन से पूरी तरह से टूट गए थे, जिस वजह से उन्हें सुसाइड के ख्याल आने लगे थे। दोस्त इस वजह से उन्हें अकेला नहीं छोड़ते थे। बाद में दोस्तों और करीबियों के समझाने पर मनोज ने बेरी ड्रामा स्कूल से बेरी जॉन के साथ थिएटर कर एक्टिंग सीखी। थिएटर करने के बाद मनोज को काम की तलाश में बहुत भटकना पड़ा। एक बार वो अपनी फोटो लेकर काम के लिए एक जगह गए थे, जहां पर उनकी फोटो पर एक असिस्टेंट डायरेक्टर ने फाड़ दी। जब उन्होंने ऑडिशन के दौरान अपना पहला शॉट दिया था, लेकिन इस पहले ही शॉट पर उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। संघर्ष का ऐसा दौर था कि वड़ा पाव खाने तक के भी पैसे नहीं होते थे। इसके बाद मनोज ने काम की तलाश में चार साल गुजारे। उसके बाद उन्हें महेश भट्ट के टीवी शो स्वाभिमान में एक छोटा सा रोल मिला। इस शो के लिए उन्हें हर एपिसोड के लिए पंद्रह सौ रुपये मिलते थे। वहीं उन्हें बड़ी फिल्म सत्या से पहचान मिली थी।
इसमें उन्होंने भीखू म्हात्रे का रोल मिला था। साथ ही फिल्म के उन्हें नेशनल अवार्ड मिला था। इसके बाद फिल्मों का सिलसिला जारी रहा। मनोज ने शमिता शेट्टी के साथ कई फिल्मों में काम किया था। दोनों की बॉन्डिंग देख फैन ने ये कयास लगाने लगे थे कि दोनों का अफेयर है। ये अफवाह काफी दिनों तक चर्चा में रही। हालांकि शादीशुदा मनोज ने इस बात का खंडन किया था, जिसके बाद इन अफवाहों पर विराम लग गया। मनोज वाजपेयी ने लगभग बासठ फिल्मों में काम किया है। वहीं वे 118 करोड़ के मालिक भी हैं। वो अपनी पत्नी और बेटी के साथ मुंबई के अंधेरी में ओबराय स्प्रिंग के अपार्टमेंट में रहते हैं। फिल्मी करियर में मनोज को तीन फिल्म अवार्ड, चार फिल्म फेयर अवार्ड मिले हैं। 2019 में उन्हें पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।